हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल फ़ूड वेजिस में। आज हम आलू मटर की ऐसी सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं जिससे पेट तो भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। आइए देखते हैं इसे हम कैसे बनाते हैं।
आज हम बनाएँगे आलू मटर की सब्ज़ी, जिसके लिए हम ये एकदम छोटे साइज़ के आलू लिए हैं। ये ठंड के मौसम में मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। छोटे आलू का स्वाद बहुत अच्छा होता है, इसीलिए आज हम इसे बना रहे हैं। अगर आपके पास नहीं अवेलेबल हो तो आप बड़ा आलू से भी बना सकते हैं। इसे हम छिलका सहित बना रहे हैं क्योंकि इसका छिलका बहुत पतला होता है, इसलिए हम इसे छिलके सहित बना रहे हैं। इसे आज हम कुकर में बनाएँगे। कुकर हमारा गर्म हो गया है, अब इसमें दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने देते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है, अब हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक टुकड़ा इसमें दालचीनी डालेंगे, दो लौंग और एक छोटी इलायची और दो तेज़पत्ता डालेंगे। जीरा हमारा भुन गया है, अब हम इसमें आलू को डाल देंगे और इसे ढक कर दो मिनट तक भून लेंगे। दो मिनट तक आलू को हम भून लिए हैं। अब इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने लंबे लंबे काट लिए हैं, और इसे डाल देंगे। आलू और प्याज को ब्राउन होने तक इसे हम ढक करके ही भून लेंगे। जब तक हमारा आलू और प्याज ब्राउन हो रहा है, तब तक हम मटर को थोड़ा पीस लेते हैं। ये एक बाउल मटर लिए हैं, इसे हम आधा से ज़्यादा मिक्सी के जार में डाल करके हल्का दरदरा इसे पीस लेंगे। ये देखिए, आधा से ज़्यादा मटर हम इसमें जार में डाल दिए हैं और थोड़ा सा मटर इसे हम गोटा रखे हैं, इसे गोटा ही डालेंगे। आप आप लोग ऐसे मटर, आलू मटर की सब्ज़ी पहले कभी नहीं खाई होगी। ये इतना टेस्टी बनकर तैयार होता है। पहले हमारी दादी नानी इस तरह की आलू मटर की सब्ज़ी बना कर के हम लोगों को खिलाया करते थे। हम लोग बहुत चाव से इसे खाते थे। आज आप लोग के साथ ये डिश मैं शेयर कर रही हूँ, इसे एक बार बना करके खाएं, बहुत ही मज़ा आता है। मटर में ही हम दो हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया पत्ता का डंठल इसे हम डाल देंगे। इसे हम लोग फेंकेंगे नहीं, डंठल को इसे हम पीस करके सब्जी में डाल देंगे, जिससे सब्जी का स्वाद और दोगुना हो जाएगा। प्याज भी हमारा हल्का ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें एक चम्मच अदरक का पेस्ट और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे।
और दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है, इसे भी डाल देंगे। एक मिनट तक और इसे ढककर पकाएँगे। एक मिनट तक भुन गया है। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच गोलकी पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इन सबको डाल करके मिला देंगे। अब ये जो मटर मैंने दरदरा पीस के रखा है, इसे भी अब हम डाल देंगे। और ये जो खड़े मटर मैंने थोड़े से रखे थे, अब इसे भी डाल देंगे। और अंत में इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार से डालें, क्योंकि ये सब्ज़ी थोड़ा ग्रेवी वाली बनती है, इसमें ज़्यादा ग्रेवी होती है। चावल के साथ ये बहुत ही मज़ेदार लगता है खाने में, इस, इसलिए इसमें थोड़ा सा ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा ही रहता है। सब्ज़ी कम और ग्रेवी ज़्यादा इसमें होता है। ये आलू मटर की सब्ज़ी, हम लोग तो आलू मटर की सब्ज़ी बोलते हैं, लेकिन हमारी दादी इसे आलू मटर का गादा कहती थी। आप लोग अगर जानते हो इस चीज़ को तो इसे आप लोग क्या कहते हैं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ठंड के मौसम में ही बनाती थी हमारी दादी लोग, बहुत अच्छा लगता था इसे खाने में। देखिए मसाला भी हमारा भुन गया है, कितना अच्छा इसका खुशबू भी आ रहा है और साइड साइड से देखिए तेल भी अब छोड़ रहा है। अब हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इसे अच्छी तरह से पहले मिला लेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। आप जैसा ग्रेवी इसमें रखना चाहते हो उस तरह से इसमें आप पानी डाल ले। ये देखिए मैं हमने इतना पतला इसे रखा है। आप अपनी इच्छा अनुसार इसमें ग्रेवी बना सकते हैं। अब कुकर को बंद कर देंगे और इसे दो सीटी आने तक पकाएँगे। दो सीटी आने के बाद गैस भी सारा निकल गया है, ठंडा हो गया है। अब इसे देख लेते हैं। वाह, ये देखिए हाँ, आलू मटर का गादा बनकर तैयार है। इसे आप चावल के साथ खाएँगे तो इसे ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। और अगर जिसे चावल पसंद ना हो वो उसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल देंगे।
और इसे मिला देंगे। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ ये आपको कैसा लगा।